Hello and welcome back. I am Dr. Rahil Chaudhary, eye doctor, cataract and refractive surgeon. आज के वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा कि ये जो चश्मा हटाने का लेटेस्ट लेजर लॉन्च हुआ है जिसका नाम है SILK, जो एक बहुत ही बड़ी अमेरिका की कंपनी Johnson & Johnson ने अक्टूबर 2023 में लॉन्च करा है। इस technology में अब क्या नए एडवांसमेंट्स आए हैं और अब ये SILK Laser जो है ये पुराने चश्मा हटाने के लेजर जैसे LASIK हो गया, SMILE हो गया, CLEAR हो गया, Contoura हो गया, इन सबसे कैसे बेटर हो गया है, ये सारा कुछ आज की वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं। तो देखिए, सबसे पहला एडवांटेज जो SILK का है वो है Flapless Procedure। अब ये Flapless Procedure क्या होता है? देखिए, ये जो भी चश्मा हटाने के लेजर होते हैं, LASIK हो गया, Contoura हो गया, SILK हो गया, ये सारे लेजर्स आंख के इस जगह पर, जिसको हम काली पुतली या कॉर्निया कहते हैं या आंख का शीशा भी कहते हैं, ये लेजर इस जगह पर करा जाता है। तो जो पुरानी technology थी जैसे LASIK था, LASIK में हम क्या करते थे कि ये लेजर डायरेक्टली कॉर्निया पर नहीं डाला जाता। LASIK में क्या होता था कि पहले मान लीजिए ये किताब जो है ये कॉर्निया है या काली पुतली है, पहले इस काली पुतली पर एक पतला सा फ्लैप बनाया जाता था जो करीब एक 22 मिलीमीटर का कट लगता था। इस फ्लैप को उठाया जाता था, लेजर को डाला जाता था और इस फ्लैप को वापस रख दिया जाता था। तो इसमें टेंशन होती थी कि एक फ्लैप बन गया और ये एक तरह से एक लटकती हुई तलवार होती थी कि किसी दिन आंख में जोर से चोट लग गई, बॉल लग गया या बहुत जोर से आपने खुजा लिया, किसी का हाथ लग गया, तो ये फ्लैप हिल जाता था, नजर खराब हो जाती थी और आपको भाग के आंखों में हॉस्पिटल में जाके इस फ्लैप को ठीक कराना पड़ता था। तो ये एक मेजर प्रॉब्लम थी जो SILK ने सॉल्व करी है। अब SILK में क्या हो रहा है, ये इतना बड़ा फ्लैप जो है ये नहीं बनाया जाता। SILK का जो पूरा प्रोसीजर है वो छोटे से 2 मिलीमीटर के इंसीजन से कर दिया जाता है। तो क्योंकि ये प्रोसीजर फ्लैपलेस है तो जो flap related complications है जैसे फ्लैप डिसलोकेशन, फ्लैप रिंकलिंग हो गया, ऑपरेशन के टाइम फ्लैप बटन होल हो गया, ये सारी कॉम्प्लिकेशंस हम अवॉइड कर सकते हैं SILK procedure में। तो सबसे पहला एडवांटेज है SILK का कि ये पूरा प्रोसीजर फ्लैपलेस है। फ्लैपलेस को समझने का एक और तरीका होता है, जैसे आप सब लोगों ने सुना होगा ओपन एब्डोमेन सर्जरी, And laparoscopic surgery. तो ओपन एब्डोमेन सर्जरी में हम क्या करते थे, पूरे पेट पे बड़ा सा कट मारा, पेट को खोला और ऑपरेशन करा। लेकिन लैप्रोस्कोपिक सर्जरी में क्या करते हैं, पूरे पेट पर कट नहीं मारा जाता, छोटे-छोटे छेद बना के की होल से ऑपरेशन कर दिया जाता है। तो समझने के लिए यही एक तरह का डिफरेंस है कि जो एक बहुत बड़ा फ्लैप बनाया जाता था पुराने प्रोसीजर्स में, SILK में अब वो नहीं बनाया जाता। तो SILK जो है ये फ्लैप लेस टेक्निक हो गई है। सेकेंड एडवांटेज जो SILK का है वो है very high quality six five vision. अब ये सिक्स फाइव Vision क्या होती है? देखिए, एक नॉर्मल इंसान की नजर होती है छह बटा छह। उसको हम कैसे चेक करते हैं? एक चार्ट से चेक करा जाता है जिसको हम लोग कहते हैं स्नेलेंस चार्ट। तो इस चार्ट को 20 फीट या 6 मीटर दूर लगाया जाता है और अगर इस चार्ट की लास्ट लाइन एक इंसान पढ़ लेता है तो हम कहते हैं उस इंसान की परफेक्ट नॉर्मल Vision है, जिसको सिक्स बाय सिक्स Vision कहा जाता है। लेकिन SILK में एडवांटेज ये है कि सिक्स बाय सिक्स से भी बेटर क्वालिटी की Vision मिलती है। तो अगर नॉर्मल इंसान यहां तक पढ़ पा रहा है तो SILK के बाद वो पेशेंट इसके नीचे वाली लाइन जो Supervision सिक्स फाइव Vision होती है वो भी वो पेशेंट पढ़ सकता है। तो सेकेंड एडवांटेज है SILK का कि जो Vision की क्वालिटी है वो बहुत high definition super vision six five vision जो हमें Contoura में मिलती थी उसी क्वालिटी की Vision हमें SILK में भी मिलती है। नेक्स्ट एडवांटेज है SILK का इंस्टेंट हीलिंग। इंस्टेंट हीलिंग का मतलब है कि जो SILK ऑपरेशन से हमने आपका चश्मा हटाया, तो अगर आज SILK का ऑपरेशन हुआ तो आप अगले दिन से अपने रोजमर्रा के काम सारे शुरू कर सकते हैं और जो भी हैवी काम है जैसे gymming, jogging, running, swimming, cricket, football, ये सारे काम चार से पांच दिन बाद शुरू कर सकते हैं। तो SILK में रिकवरी जो है वो बहुत ही फास्ट है कंपेयर टू पुराने प्रोसीजर, जहां पे हम यूजुअली कहते थे कि ऑपरेशन के बाद एक हफ्ते का आपको छुट्टी लेना चाहिए, एक हफ्ते के बाद आपको नॉर्मल प्रोसीजर शुरू करने चाहिए और हैवी काम के लिए हम कहते थे एक से दो महीना रुकना चाहिए और स्विमिंग के लिए आपको पानी में जाना है उसके लिए करीब छह महीने रुकना चाहिए। तो जो इतनी लंबी रिकवरी थी पुराने प्रोसीजर्स में वो SILK में बहुत ही ज्यादा कम हो गई है, शॉर्ट हो गई है। तो SILK हम कहते हैं काइंड ऑफ इंस्टेंट रिकवरी है। आज सोचा कि चश्मा हटवाना है, अगले दिन ऑपरेशन करा लिया और उसके अगले दिन से आप अपने रोजमर्रा के काम भी शुरू कर सकते हैं। नेक्स्ट एडवांटेज है SILK का कि SILK का जो लेजर यूज होता है ये एक स्पेशल मशीन में करा जाता है जिस मशीन का नाम है इलीटा।
और इस लेजर की खासियत ये है कि इस लेजर की जो एनर्जी है वो बहुत ही कम है। देखिए, आंख जो है एक बहुत ही डेलिकेट ऑर्गन है और ये जो ऑपरेशन है ये आंख की पुतली या कॉर्निया पर करा जा रहा है, जो उससे भी ज्यादा डेलिकेट स्ट्रक्चर है। तो हम लोग चाहते हैं कि जो भी लेजर डाला जाए वो कम से कम एनर्जी में हो जाए। जितनी ज्यादा एनर्जी का लेजर डलेगा उतनी ज्यादा आंख में सूजन बनेगी, जितना कम एनर्जी का लेजर डलेगा उतनी कम सूजन बनेगी। तो क्योंकि SILK Laser में जो एनर्जी है ये बहुत ही कम है, अल्ट्रा लो एनर्जी लेजर है, इसी की वजह से आंख में डैमेज कम होता है, सूजन कम बनती है और रिकवरी बहुत ज्यादा फास्ट हो जाती है। नेक्स्ट एडवांटेज SILK का है बाय कन्वेक्स लेंटिक्यूल। अब ये क्या चीज है? देखिए, जैसे मैंने आपको SILK प्रोसीजर में पहले भी बताया था कि SILK प्रोसीजर में पुतली में लेजर जाता है और पुतली के अंदर एक पतला सा लेंटिक्यूल बना देता है, जिसको हम साइड से पकड़ के जेंटली निकाल देते हैं। उसमें आपके चश्मे की पावर होती है और चश्मा हट जाता है। अब SILK में ये जो लेंटिक्यूल बनता है ये एक स्पेशल तरह का लेंटिक्यूल है जिसको हम लोग कहते हैं बाय कन्वेक्स lenticule. By convex lenticule बनाने के दो तीन फायदे होते हैं। सबसे पहला फायदा होता है बाय कन्वेक्स लेंटिक्यूल का कि इसमें डेप्थ ऑफ फोकस जो है वो बहुत ज्यादा डिस्टर्ब नहीं होता। अब ये डेप्थ ऑफ फोकस चीज क्या है? देखिए, आजकल की एक्टिव लाइफ में एक इंसान को दूर का भी देखना है, घूमना फिरना, गाड़ी चलाना, पिक्चर देखना, बीच का भी देखना है, मोबाइल कंप्यूटर पे काम करना, पास का भी देखना है, पढ़ाई लिखाई करना, और ये जो चेंज ऑफ फोकस है, दूर से पास, पास से बीच, बीच से पास, पास से दूर, ये जो है ये बहुत ही फास्ट होते हैं, बिलियन ऑफ अ सेकेंड में होते हैं। तो जो पुरानी टेक्नोलॉजीज थी उसमें हम लोग ऐसा देखते थे कि ये जो चेंज ऑफ फोकस है इसमें थोड़ा सा लैग होता था कि दूर से पास देख रहे हैं तो थोड़ा सा आंख एडजस्ट करेगी, फिर वो फोकस जो है वो शार्प होगा। लेकिन SILK में क्योंकि बाय कन्वेक्स लेंटिक्यूल बनाया जाता है तो ये जो disturbance of depth of focus है ये SILK में नहीं है। तो पेशेंट्स बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल होते हैं कि दूर से पास देखना है तो एकदम इंस्टेंट क्लैरिटी है, वो जो लैग था वो हमारा खत्म हो गया। साथ ही साथ बाय कन्वेक्स लेंटिक्यूल का फायदा होता है कि इसकी वजह से आंखों में ड्राइनेस कम बनती है, सूखापन कम बनता है, क्योंकि लेंटिक्यूल इस तरह से बनाया जाता है कि इसमें जो पुतली या कॉर्निया की नर्व्स हैं वो कम से कम डैमेज होती है। देखिए क्या होता है कि ये जो भी चश्मा हटाने के लेजर प्रोसीजर्स हैं, आप SILK ले लीजिए, PRK ले लीजिए, CLEAR ले लीजिए, SMILE ले लीजिए, Contoura ले लीजिए, LASIK ले लीजिए, ये सारे प्रोसीजर्स जो हैं कुछ नर्व्स को डैमेज करते हैं, जिसकी वजह से टेम्पररली एक दो तीन महीने के लिए सूखापन बनता है। अब ये जो SILK प्रोसीजर है ये बहुत ही जेंटल प्रोसीजर है। नर्व डैमेज जो है इसमें बहुत हद तक कम है क्योंकि इसमें स्पेशल तरह का बाई कन्वेक्स लेंटिक्यूल को बनाया जाता है।
तो क्योंकि नर्व डैमेज इसमें कम है, उसकी वजह से आंख में सूखापन कम बनता है और पेशेंट की रिकवरी और ज्यादा फास्ट हो जाती है। तो अक्सर ही जो हम देखते हैं कि पुराने प्रोसीजर्स में दो से तीन महीने ड्राइनेस बनती थी, SILK में हम लोग देख रहे हैं कि वो ड्राइनेस काफी रिड्यूस्ड है और पेशेंट्स जो है वो बहुत ही जल्दी कंफर्टेबल हो जाते हैं। तो ड्राइनेस के कंपैरिजन में SILK में ड्राइनेस सबसे कम है क्योंकि नर्व डैमेज SILK में सबसे ज्यादा कम होता है। नेक्स्ट एडवांटेज जो SILK का है वो है visual axis treatment and cyclotorsion compensation. अब ये क्या चीज है? देखिए, जो पुरानी टेक्नोलॉजीज थी ये काम करती थी प्यूपिलरी एक्सिस में। प्यूपिलरी एक्सिस का मतलब क्या होता है कि आंख के सेंटर में मैंने एक लाइन खींच दी, तो ये सारे लेजर्स आंख के सेंटर में काम करते थे। लेकिन रिसर्च ने हमें ऐसा शो करा कि हम लोग इस सेंटर वाला एक्सिस जो प्यूपिलरी एक्सिस है इससे नहीं देखते, हम लोग एक डिफरेंट एक्सिस से देखते हैं जिसको कहते हैं विजुअल एक्सिस। और विजुअल एक्सिस और प्यूपिलरी एक्सिस में थोड़ा सा एंगल होता है। तो SILK जो ट्रीटमेंट है ये नेचुरल आंख का जो एक्सिस है विजुअल एक्सिस उसमें करी जाती है और इसकी वजह से Vision की क्वालिटी और ज्यादा नेचुरल और, और ज्यादा बेटर आती है। साथ ही साथ SILK में साइक्लोटॉर्शन कंपनसेशन का भी कंपोनेंट है। इसका मतलब क्या होता है कि जब एक इंसान सीधा खड़ा हुआ है और फिर वो लेट जाता है मशीन पे ऑपरेशन कराने के लिए, तो हमारी जो आंख है वो थोड़ी सी घूम जाती है। तो ये जो आंख घूम जाती है इसकी वजह से जो आंखों का सिलेंडर का एक्सिस है वो थोड़ा सा चेंज हो जाता है। तो हम देखते थे जो पुरानी टेक्नोलॉजी थी SMILE वगैरह जिसमें ये साइक्लोटॉर्शन कंपनसेशन नहीं था, उसमें अक्सर पेशेंट्स के सिलेंडर पावर बच जाती थी क्योंकि जब वो पेशेंट लेटा एक्सिस चेंज हो गया और एक्यूरेट सिलेंडर करेक्ट नहीं हो पाया। लेकिन SILK में ये जो चेंज ऑफ एक्सिस है, साइक्लोटॉर्शन या आंखों की मूवमेंट की वजह से जब एक इंसान बैठी पोजीशन से लेटता है तो ये जो आंख घूमी उसका भी कंपनसेशन हम SILK मशीन में कर पाते हैं। तो उसकी वजह से सिलेंडर की जो ट्रीटमेंट्स है, सिलेंडर की एक्यूरेसी जो SILK मशीन में है वो एक तरह से बिल्कुल परफेक्ट है। तो आज की डेट में हम यूजुअली पेशेंट्स को फर्स्ट रिकमेंडेशन हमारी SILK की रहती है और अगर SILK के लिए पेशेंट्स एलिजिबल नहीं है तो हमारी सेकंड रिकमेंडेशन Contoura की रहती है एंड उसके बाद हम लेंस बेस्ड प्रोसीजर जैसे आईसीएल या आरएलई उससे चश्मा हटा सकते हैं। तो बेसिकली इस वीडियो का बनाने का पर्पस ये था कि SILK जो नई technology आई है वो पुरानी technology के कंपैरिजन में कैसे ज्यादा एडवांस हो गई है। देखिए, टाइम के साथ साथ चीजें बेटर होती हैं, टाइम के साथ साथ गाड़ियां चेंज होती हैं, एडवांस होती है, सेफ्टी फीचर्स बढ़ते हैं, क्वालिटी बढ़ती है। ऐसे ही टाइम के साथ साथ ये सारी रिफ्रैक्टिव टेक्नोलॉजीज भी एडवांस हो रही हैं और आज की डेट में जो सबसे लेटेस्ट technology है उसका नाम है SILK। अच्छा, एक पॉइंट मैं और ऐड करना चाह रहा था कि SILK मशीन जो इंडिया में लॉन्च हुई है ये कमर्शियली लॉन्च नहीं हुई है। ये जो मशीन है कुछ सिलेक्टेड बड़े हॉस्पिटल्स में इंस्टॉल करी गई है, जिसको हम लोग कहते हैं limited market release LMR machines. तो ये सिर्फ 5 हॉस्पिटल्स हैं जो इंडिया के टॉप हॉस्पिटल्स हैं, वहां पे लॉन्च हुई है। And we are very fortunate कि Eye7 में भी हमने ये technology लॉन्च करी है एंड ऑलमोस्ट डेढ़ दो साल बाद बाकी सेंटर्स में भी ये technology कमर्शियली अवेलेबल होगी।